हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मुबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं अखिलेश क्या बनेंगे मुख्य मंत्री संसत में अखिलेश को वही अश्रिवाद मिला है लोकसबा स्पीकर ओमबर्ला की जुमा पर उसी सरस्वती का वास हुआ है जो कभी उन दिनों इसी संसत में सपा संदक्षक मुलायम सिंग यादव की जुमा से निकली थी उस वक्त जब निकली थी तो विपक्ष ने हास उफास उड़ाय थी मुधी सरकार के दूसरे कारेकाल की कल्पना से भरे सपने को नगार दिया था लेकिन हास मिनोत के पल में मुधी शाह की जोड़ी को उनके दिल की बाद छुग गई थी प्रधान मंतिर नरेंदर मोधी को जब दूसरा कारेकाल मिला तो उनके और अमित शाह के दिल में मुलायम सिंग यादव के लिए सम्मान और भी बढ़ गया शायद दोनों मुलायम के उस आश्चिरवाद की आस्था में डूबे होंगे वैसे सम्मान की और वज़ा भी हो सकती है लेकिन सम्मान तो सम्मान है और जुबस से अचानक निकली बाद की भी अपनी ही महत्ता होती है इससे न सिर्फ राजनीति राजनीतिक बलकि आम जिंदगी भी कभी न कभी दो चार्टो होती है खैर ओम बिल्ला की जुबाद से अचानक निकली बाद का क्या कनेक्शन है ये बताएंगे लेकिन उससे पहले मुलायम सिंग्यादव के उस बयान को सुनिए जिसे मोदी शाह और बीजेबी ने उस वक्त अपने लिए आशिवाद माना था ये बात सफ़ा संदक्शिक मुलायम सिंग्यादव की जुबाद से तब निकली थी जब मोदी सरकार अपने पहले कारेकाल के आखरी दोर में थी अब जब उनके दूसरे कारेकाल का आरम प्रारम प्रचंड बहूमत के साथ हो चुका है तो संसद के मानसूल सत्र में फिर से वो सी नगों के सामने आ गया हाँ इतना है कि इसका कनेक्शन अब की बार सपासानसत और पूर मुख्यमंत्री अखिलेश यादव के उसी सुनहरे पलों से है जो 2012 में उन्हें मिला था जब 2012 से लेकर 2017 तक अखिलेश उत्तरपरदेश के मुख्यमंत्री रहे जो आजम खान की आपत्ती जनक तिपड़ी पर संसत पे जारी तू तू मेमे को रखने के दौरान लोग सबात्यक्ष ओम बिल्ला की सुबा से दरसल आजम खान की आपत्ती जनक तिपड़ी के बचाओ के लिए आखिलेश यादव फरंट पर आये वो एक एक करकेश मुद्दे पर अपनी बात रख रहे थे इसी दौरान बीजेपी सांसत की हुटिंग के दौरान वो गुस्ते से लाल पीले हो गए और उनकी जबान से भी कुछ असलसत ये शक्त निकल गए जिसके बाद स्पीकर ओम बिल्ला ने कहा कि अखिलेश याप मुखे मंत्री है आपको ऐसे नहीं बोलना चाहिए आला कि जब बीजेपी सांसतों ने एदराज जताया तो उन्हों ने इसमें सुधार किया कि आप मुखे मंत्री रहे हैं बहर हाल लोग सबाई स्पीकर ओम बिल्ला की जुबाद से अचानक से निकली इसी बाद से सबाई खुश है और इसका कर्रेक्शन 2022 पर होने वाले विधान सबाद चुनाव से कर दिया